kalpant ध्यान साधना में सभी साधकों का स्वागत है। सभी को प्रणाम। ओम। आज की साधना के लिए किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएं। किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएं। आंखें कोमलता से बंद, हाथों को ज्ञान मुद्रा में रखें। कमर गर्दन सीधी और सहज हो जाएं। सहज श्वासों के साथ जो श्वास अंदर जा रही है, जो श्वास बाहर आ रही है, उन श्वासों के साथ सहज होते जाएं। अंदर जाने वाला श्वास, बाहर आने वाला श्वास, और दोनों श्वासों के साथ सहज होते जाना है। दोनों श्वासों के साथ सहज होते जाना है। प्रत्येक श्वास के साथ जो एनर्जी जागृत हो रही है, ऊर्जा की जो तरंगें जागृत हो रही हैं, उन तरंगों का एहसास, उन तरंगों का एहसास, अनंत ऊर्जा का एहसास, सूक्ष्म से सूक्ष्म तरंग को पकड़ने की कोशिश, कंपन, झंझनाहट, सरसराहट या जो कुछ भी हो रहा है उसका एहसास, ऊर्जा का प्रवाह बढ़ता जा रहा है, तरंगें बढ़ती जा रही हैं, रोम रोम में जागृत होती हुई ऊर्जा का प्रवाह, ऊर्जा का एहसास, और इस ऊर्जा के साथ अंत जगत में प्रवेश, गहरी शांति में, गहरे ध्यान में, गहरे आनंद में प्रवेश, अनंत ऊर्जा की अनुभूति। और गहरे ध्यान में, गहरी शांति में चेतना उस परमात्मा में खो जाए, जैसे नदी सागर में खो जाती है और नदी का कोई अस्तित्व नहीं बचता। उस परमात्मा के ऊर्जा के साथ स्वयं की एनर्जी को, स्वयं की ऊर्जा को खो जाने दें। शरीर शून्य होता चला जाए, विचार शून्य होते चले जाएं, चेतना परमात्मा में खोती चली जाए।
उस परमात्मा में, इस गहरे ध्यान में आप स्वयं उतर सकते हैं, या किसी को साथ नहीं ले जा सकते। ले जाने का कोई उपाय भी नहीं है। इस अंत जगत में स्वयं की चेतना ही जा सकती है और स्वयं के द्वारा कोई दूसरा ना तो ले जा सकता है, ना ही साथ जा सकता है। जैसे जन्म भी अकेले होता है, ना कोई साथ आता है, और मृत्यु भी अकेले होती है, ना कोई साथ जाता है। चेतना अकेली ही आती है, अकेली ही जाती है। ऐसे ही शांति जगत में चेतना अकेले ही प्रवेश कर सकती है। उस परमात्मा से एकाकार भी अकेले ही हो सकती है। ध्यान अकेले ही होता है। और जितना गहराई में डूबते जाते हैं, जितना शांत होते जाते हैं, उतने ही धीरे धीरे संबंध टूटते जाते हैं। संबंध मन से होते हैं, मन शून्य होता जाता है, सब कुछ खत्म होता चला जाता है। और सब कुछ तो सब कुछ ये शरीर भी खत्म हो जाता है, शरीर भी शून्य हो जाता है। तब उतरते हैं गहरे मौन में। चेतना पहुंचती है उस केंद्र में, उस बिंदु पर जहाँ सागर में विलीन हो जाना है। ब्रह्मांड के अनंत ऊर्जा के साथ एक हो जाना है।
जब सब कुछ खत्म हो जाता है तो चेतना का जन्म होता है। वो चेतना ही उस परमात्मा से एक हो सकती है। साक्षात्कार, बुद्धत्व, परम तत्व को जब कोई प्राप्त हो जाता है तो वो स्वयं नहीं बचता, उसका कोई अस्तित्व नहीं रहता। स्वयं का अस्तित्व खत्म हो जाता है। ना कोई धर्म, ना कोई कर्म, ना कोई मान्यता, ना कोई संस्कार, ना कोई स्मृति, सबका अस्तित्व खत्म हो जाता है। लेकिन केवल स्वयं के लिए, दूसरे के साथ आप वही रहते हैं जो पहले थे। शरीर भी वही है, रूप भी वही है, रंग भी वही है, कोई बदलाव नहीं है। वो जो बदलाव है वो आप स्वयं को एहसास होते हैं। बदलाव तो हुए हैं भावों में, बदलाव तो हुए हैं चेतना में, जो केवल स्वयं जाने जा सकते हैं, कोई दूसरा नहीं जान सकता, क्योंकि अंदर स्वयं की यात्रा है और स्वयं की यात्रा में बदलाव भी केवल स्वयं में ही होते हैं। ना कोई दूसरा साक्षी होता है और ना ही उसका कोई गवाह होता है। स्वयं ही आपको निर्णय करना होता है, स्वयं ही निर्णायक है। कुछ परम तत्व को प्राप्त किया है अभी या नहीं, भावों में आते हुए बदलाव, अंदर जागृत होती हुई ऊर्जाएं, जीवन में होते हुए परिवर्तन, जीने के ढंग, यही आपकी पहचान बनते हैं। कि परम तत्व को पाया है अभी या नहीं। और ये पहचान भी केवल स्वयं कर सकते हैं, कोई दूसरा नहीं कह सकता कि आप परम तत्व को प्राप्त हो गए। जो कुछ प्रकट हुआ है वो अंदर हुआ, और जो हो रहा है वो भी अंदर ही हो रहा है। इसलिए एहसास भी केवल स्वयं को हो रहे हैं। अंदर का आनंद, अंदर की शांति, अंदर की प्रसन्नता, अंदर का उत्सव, उसके साक्षी भी आप स्वयं हैं। शुद्ध चेतना जब एक तत्व को प्राप्त हो जाती है तो गहरे सागर में उतरने लगती है। एक क्षण में चेतना शून्य में पहुंच जाती है। चेतन और अवचेतन की तरह व्यक्ति चेतनता में है और चेतन का दरवाजा और दूसरी साइड अचेतन। इस और व्यक्तित्व है, सब कुछ है। धीरे धीरे अवचेतन में चेतना ने प्रवेश किया, दरवाजे पर पहुंच गई।
बहुत से अनुभव कर रही है, चेतना साक्षी बन रही है और धीरे धीरे गहरे सागर में एक झटके में दरवाजे को पार करते ही अचेतन में पहुंच जाती है, गहरे समंदर में पहुंच जाती है। गहरी शांति और गहरे आनंद के सिवा कुछ नहीं होता। एक बूंद सागर में मिल गई, बूंद का अस्तित्व खत्म हो गया। ऐसी चेतना स्वयं एक बूंद के समान है ऊर्जा, और विशाल सागर है परमात्मा। वो एक बूंद उस सागर में मिल गई और बूंद खो गई, चेतना खो गई। चारों ओर परमात्मा ही परमात्मा बचा। परम ऊर्जा, परम आनंद, परम शांति और सर्वत्र अनंत ऊर्जा की लहरें। एक क्षण और पूर्ण अस्तित्व खत्म। अब कोई नदी नहीं बचे, विशाल सागर बन चुके हैं जिसका कोई और छोर नहीं है। अनंत विशाल आकाश के समान सारा ब्रह्मांड इसमें समाया है, सारा संसार इसमें समाया है। अद्भुत अनंत ऊर्जा का प्रवाह, अनंत ऊर्जा की तरंगें और गहरी शून्यता, गहरी शांति। खोते चले जाना है इस शांति में, इस परम तत्व में, उस परमात्मा की ऊर्जा में। अनंत गहरी अस्तित्व में स्वयं का अस्तित्व खो चुका है।
अनंत ब्रह्मांड में चेतना खोती जा रही है। विशाल सागर में गहराई में उतरते चले जाएं। शरीर शून्य होता जा रहा है। शरीर की शून्यता का साक्षी गहरा साक्षी बनना है, गहरा साक्षी बनना है, गहरा साक्षी बनना है, गहरा साक्षी। और उस परम तत्व में उतरते चले जाना है। परम तत्व में उतरते चले जाना है, परम तत्व में उतरते चले जाना है, खोते चले जाना है, खोते चले जाना है। अनंत गहराइयों में चेतना भंवर के समान डूबती जा रही है। जैसे नदी में भंवर जब उठता है तो सारा पानी नीचे की ओर प्रवाहित होता चला जाता है, जैसे कोई नीचे गड्ढा हो, गहरी खाई हो, ठीक ऐसे ही चेतना इस विशाल ब्रह्मांड में जैसे किसी गुफा में प्रवेश कर रही हो या उस भंवर के समान गहराई समुद्र में प्रवेश कर रही हो, ऐसे खोती चली जाती है। और धीरे धीरे स्वयं का अस्तित्व खत्म होता जाता है। उस परम तत्व में, उस परमात्मा में, उस महाशक्ति में। स्वयं को समर्पित कर देना है। ना कोई क्रिया, ना कोई प्रतिक्रिया, ना कोई विचार, सिर्फ खोते चले जाएं, खोते चले जाएं, सिर्फ खोते चले जाएं। खोते चले जाएं इस अनंत ब्रह्मांड में, अनंत चांद सितारों के बीच एक सितारा जो आपकी चेतना का जगमगा रहा है, उस सितारे का एहसास, उस बिंदु का एहसास, स्वयं का अनुभव स्वयं के द्वारा। अद्भुत ऊर्जाओं का प्रवाह और इस अनंत ऊर्जाओं में खोते चले जाएं, खोते चले जाएं।
प्रत्येक ऊर्जा के प्रवाह के साथ, प्रत्येक ऊर्जा की तरंग के साथ खोते चले जाएँ। इस विशाल अस्तित्व में पूर्ण समर्पित होते चले जाएँ, होते चले जाएँ।
जो भी अनुभव हो रहे हैं, जो भी एहसास हो रहे हैं, उन अनुभवों को करते हुए, उन एहसासों को करते हुए धीरे धीरे चेतना में वापस आने के लिए तैयार हूँ। शरीर का एहसास, श्वासों का एहसास, शरीर का एहसास, श्वासों का एहसास, और दो गहरे लंबे श्वास, दो गहरे लंबे श्वास।
हाथों की उंगलियों में हलचल करें, हथेलियों को रब करें, गर्म करें, आंखों पर लगाएं, चेहरे पर लगाएं और धीरे धीरे आंखें खोलते हुए चेतना में वापस आ जाएं। सभी चेतना में वापस आ जाएं। आप किसी साधक का अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं, किसी को कुछ कहना हो तो कह सकते हैं।